चमकी बुखार का गहर अब तक 68 बच्चों की मौत बिहार में चमकी बुखार से मौत का आकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है लेकिन बच्चों की मौत से शायद सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ रहा चमकी बुखार से जानगवाने वाले बच्चों की संख्या बढ़कर 68 हो गई है बच्चों की मौत का आकड़ा बढ़ता जा रहा है 68 बच्चों की मौत में से 55 बच्चों की मौत मुझफरपूर के श्रीकृष्णा मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल में हुई है चमकी बुखार के कहर के चलते अस्पतालों में इससे पीड़ित की संख्या बढ़ती जा रही है इस मामले पर ध्यान देते हुए मुख्यमंतरी इंतिश कुमान ने कहा कि स्वास्व भाग द्वारा इस पूरे मामले पर नजर रखी जा रही है पर साथ से पहले ये बिमारी हर साल बिहार में कहर बर पाती है इसकी पूरी जाँच की जा रही है इस खतनाग बिमारी की चपेट में 15 साल की उम्र के बच्चे आ रहे हैं इस से मरने वालों में जादतर बच्चे 1 से 7 साल की उम्र के बीच है इस बिमारी का शिकार आम तोर पर गरीग परिवार के बच्चे होते हैं, डॉक्टरों के मताबिक इस बिमारी का मुख्य लक्षन, तेज बुखार, उल्टी दस्त, बेहोशी और शरीर के अंगों में रह रहकर कम पन होना है हर साल इस मौसम में मुख्यपफरपुर में इस बिमारी का कहर देखने को मिलता है, पिछले साल गर्मी का कहर कम था, इस कारण इस बिमारी का भी प्रभाव कम था इस बिमारी की जाँच के लिए दिल्ली से आई National Center for Disease Control की टीम और पूने के National Institute of Virology की टीम भी मुखफरपुर का दोरा कर चुकी है